आपने सही सुना, कॉकरोच खाओ और अस्थमा भगाओ। तो कुछ ऐसी ही घटना घटी कि किसी व्यक्ति ने कॉकरोच का सेवन किया और उसको अस्थमा ठीक हो गया। तो आज हम इसके बारे में आपको विस्तार पूर्वक बताने वाले हैं कि इस कॉकरोच का सेवन कौन से दवाई में किया जाता है जिसको सेवन करने से asthma, lung infection, tuberculosis, mucus lung infection आदि डिसीज से हम बच सकते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें और आपको वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कोलकाता के होम्योपैथिक सुप्रसिद्ध डॉक्टर डी एन राव के अनुसार उनने एक औषधि तैयार की जो कॉकरोचों के द्वारा बनाई गई थी। इस औषधि का उपयोग उनने उन पेशेंटों पे किया जिनके अंदर बहुत सारी चर्बी या म्यूकस जमने लगता है और उनने देखा कि कुछ पेशेंटों को जो तेरह तेरह सालों से अस्थमा से ग्रस्त थे या उनको सांस लेने में बहुत ही तकलीफ़ होती थी और खांसी भी अधिक आती थी, उनको पाँच मिनट आराम मिलना भी कठिन था और उनकी छाती और यकृत भाग में बहुत ही दर्द बना रहता था। तो उनने इस औषधि का प्रयोग किया और उनको काफ़ी लाभ पहुंचा। तब से उनने इस पर काम किया और उनने होम्योपैथिक एक मेडिसिन तैयार की जो आपको बाज़ार में Blatta orientalis के नाम से उपलब्ध हो जाती है। तो ये औषधि जो है कॉकरोच से तैयार की जाती है। तो बहुत सारे लोग इस कॉकरोच को देख के घृणा करते हैं या इससे डरते हैं, परंतु जब से ये मेडिसिन तैयार की गई है, ये कॉकरोच एक व्यापार का रूप धारण कर लिया है। इससे काफ़ी लोग लाखों रुपए मंथली का आय कर रहे हैं। चीन में कॉकरोचों की चाय या सूप बनाकर इसका यूज में लाया जाता है। चीन के सहित एशिया के अन्य राज्यों में भी इसका व्यापार खूब फल और फूल रहा है। चीन के शंघाई शहर में इस कॉकरोच का करीब 600 करोड़ प्रति वर्ष इसका उत्पादन किया जाता है। इस Blatta orientalis का उपयोग लंग इन्फेक्शन, म्यूकस, टीबी या tuberculosis, mucus, lung infection, malaria आदि को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। आप गूगल पर भी जाके इसको मेडिसिन का सर्च कर सकते हैं कि ये जो मेडिसिन है ये आपको जीवित कॉकरोचों का सत निकाल कर बनाई जाती है। जिनको भी दमा या लंग इन्फेक्शन हो गया है वो इस कॉकरोच का सेवन कर कर अपने इस दमा से छुटकारा पा सकते हैं। तो इस औषधि के बारे में आप लोग पहले से जानते थे तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके बता सकते हैं और हम कल फिर मिलेंगे एक ऐसी ही नई औषधि के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।